आपका पहला प्रश्न है, जर्मनी का एकीकरण किसने किया था? ऑप्शन ए बिस्मार्क ने, ऑप्शन बी लैमार्क ने, ऑप्शन सी मुसोलिनी ने, ऑप्शन डी कार्ल मार्क्स ने। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए बिस्मार्क ने। जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था। अगला प्रश्न है, अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? Option A Bill Clinton, option B George Washington, option C George Bush, option D इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर होगा option B George Washington America के पहले राष्ट्रपति थे। पद्मावत की रचना किसने की? Option A Jaishankar Prasad, option B Bhawani Prasad Mishra, option C Malik Mohammad Jaisi, option D Maithili Sharan Gupt. तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले कौन चढ़ा? तो दोस्तों उत्तर होगा ऑप्शन बी तेंजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी जो न्यूजीलैंड के थे और तेंजिंग नोर्गे नेपाल के थे। अगला प्रश्न है, भगत सिंह सुखदेव राजगुरु को फांसी कब दी गई? ऑप्शन ए 23 मार्च 1931 को, ऑप्शन बी 31 मार्च 1923 को, ऑप्शन सी 23 मार्च 1920 को, ऑप्शन डी 31 मार्च 1920 को। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए 23 मार्च 1931 को भगत सिंह सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी। अगला प्रश्न है, सन 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी ने, ऑप्शन बी लाला हृदयलाल और सुभाष चंद्र बोस ने, ऑप्शन सी चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने, ऑप्शन डी श्यामा प्रसाद मुखर्जी और लाला हृदयलाल ने। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने सन 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया था। अगला प्रश्न है, सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध किस आंदोलन से है? ऑप्शन ए चिपको आंदोलन से, ऑप्शन बी नर्मदा बचाओ आंदोलन से, ऑप्शन सी असहयोग आंदोलन से, ऑप्शन डी बचपन बचाओ आंदोलन से। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए चिपको आंदोलन से संबंधित है। विश्व में सबसे गहरी झील कौन सी है? ऑप्शन ए मिशिगन झील, ऑप्शन बी कैस्पियन सागर, ऑप्शन सी मरामरा सागर, ऑप्शन डी बैकाल झील जो कि साइबेरिया में है। तो दोस्तों उत्तर है ऑप्शन डी बैकाल झील विश्व में सबसे गहरी झील है। अगला प्रश्न है, बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में है? ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन बी तमिलनाडु में, ऑप्शन सी केरल में, ऑप्शन डी कर्नाटक में। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कर्नाटक में।
उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? ऑप्शन ए संसद सदस्य, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी सीधे जनता, ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए संसद सदस्य उपराष्ट्रपति का चुनाव करता है। अगला प्रश्न है, नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? ऑप्शन ए असहयोग आंदोलन, ऑप्शन बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन सी चंपारण आंदोलन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सविनय अवज्ञा आंदोलन। भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी महान्यायवादी, ऑप्शन डी भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी राष्ट्रपति। भारत का संवैधानिक मुखिया राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रीय मतदान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 25 जनवरी को, ऑप्शन बी 24 जनवरी को, ऑप्शन सी 27 जनवरी को, ऑप्शन डी 30 अप्रैल को। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। गोदान किसकी रचना है? ऑप्शन ए मुंशी प्रेमचंद्र की, ऑप्शन बी हरिशंकर परसाई की, ऑप्शन सी महादेवी वर्मा की, ऑप्शन डी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए मुंशी प्रेमचंद्र की। तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? Option A Nepal, option B Bharat, option C Bangladesh, option D Bhutan. तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी भूटान। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? Option A Mohammad Shah, option B Aurangzeb, option C Akbar, option D Bahadur Shah Zafar द्वितीय। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी बहादुर शाह जफर द्वितीय अंतिम मुगल सम्राट था। अगला प्रश्न है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी वित्त मंत्री। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, किस ग्रह के चारों ओर वलय है? ऑप्शन ए शनि ग्रह के, ऑप्शन बी बुध ग्रह के, ऑप्शन सी मंगल ग्रह के, ऑप्शन डी शनि ग्रह के। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी शनि ग्रह के चारों ओर वलय है।
अगला प्रश्न है, कितनी ऊंचाई पर जाने से तापमान एक डिग्री सेल्सियस की कमी होती है? ऑप्शन ए 120 मीटर, ऑप्शन बी एक सौ पैंसठ मीटर, ऑप्शन सी 180 मीटर, ऑप्शन डी 200 मीटर। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी एक सौ पैंसठ मीटर। रेडियम की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए आइजक न्यूटन ने, ऑप्शन बी रदरफोर्ड ने, ऑप्शन सी पियरे और मैरी क्यूरी ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी पियरे और मैरी क्यूरी ने रेडियम की खोज की थी। अगला प्रश्न है, शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया? ऑप्शन ए 22 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को, ऑप्शन बी 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, ऑप्शन सी 22 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन डी 22 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में शक संवत को अपनाया गया। अगला प्रश्न है, सात पहाड़ियों का नगर कौन सा कहलाता है? Option A Rome, option B London, option C Paris, option D New York. तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए रोम। अगला प्रश्न है, प्रथम हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? ऑप्शन ए एडवर्ड जेनर ने, ऑप्शन बी कार्ल जंग ने, option C doctor Christian Barnard ने, ऑप्शन डी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। तो सही उत्तर होगा option C doctor Christian Barnard ने प्रथम हृदय प्रत्यारोपण किया था। अगला प्रश्न है, वायुयान की खोज किसने की? ऑप्शन ए ओलिवर और विलिवर राइट बंधु, option B Ronald Ross, option C Alfred Blalock, option D Charles Intro. तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए ओलिवर और विलिवर राइट बंधु ने वायुयान की खोज की थी। किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने की इजाज़त दी? अकबर मुगल शाह ने, औरंगजेब मुगल शाह ने, हुमायूं मुगल शाह ने, जहांगीर मुगल शाह ने। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी जहांगीर मुगल शाह ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने की इजाज़त दी थी। अगला प्रश्न है, अलीगढ़ आंदोलन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए अब्दुल कलाम आज़ाद से, ऑप्शन बी जाकिर हुसैन से, ऑप्शन सी आगा खान से, option D sir Syed Ahmad Khan से। तो आपका सही उत्तर होगा option D sir Syed Ahmad Khan से अलीगढ़ आंदोलन संबंधित है। सोजे वतन पुस्तक किसने लिखी? Option A Raja Harishchandra, option B Murli Manohar Joshi, option C Munshi Premchand, option D Subhadra Kumari Chauhan. तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी मुंशी प्रेमचंद्र।
किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? आपका ऑप्शन है चीन देश के, भारत देश के, तुर्की देश के, बांग्लादेश के। तो दोस्तों आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए चीन देश के। अगला प्रश्न है, भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? Option A Patagon, option B Thar, option C lagoon, option D Narkanda. तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी थार। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? ऑप्शन ए पूरब से पश्चिम, ऑप्शन बी उत्तर से दक्षिण, ऑप्शन सी पश्चिम से पूर्व, ऑप्शन डी दक्षिण से उत्तर। तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी पश्चिम से पूर्व। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? Option A aluminium, option B चांदी, ऑप्शन सी तांबा, ऑप्शन डी क्रोमियम। तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी चांदी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? आपका ऑप्शन है पंडित भगवंत दयाल शर्मा, पंडित रविशंकर शुक्ला, दयाराम ठाकुर, शिवशंकर शर्मा। तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन ए पंडित भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे। अगला प्रश्न है, बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? ऑप्शन ए वर्षा, ऑप्शन बी मौसम साफ, ऑप्शन सी तूफान का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी तूफान का। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? ऑप्शन ए असम राज्य में, ऑप्शन बी मणिपुर राज्य में, ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन डी सिक्किम में। तो दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन ए असम राज्य में काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य स्थित है। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? चंबल नदी के किनारे, नर्मदा नदी के किनारे, यमुना नदी के किनारे, शिप्रा नदी के किनारे। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी शिप्रा नदी के किनारे। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? Option A propane, option B butane, option C ethane, option D methane. तो दोस्तों उत्तर होगा ऑप्शन डी मीथेन। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? ऑप्शन ए हीरा, option B graphite, option C carbon, option D fullerene. तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए हीरा कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप है। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? लोहा का, तांबा का, चांदी का, एल्युमिनियम का। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी तांबा का।
भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम किस राज्य में है? असम राज्य में, मणिपुर राज्य में, मेघालय राज्य में, पश्चिम बंगाल राज्य में। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन सी मेघालय राज्य में। भूकंप तथा इससे संबंधित परिघटनाओं का वैज्ञानिक अध्ययन किस नाम से जाना जाता है? Option A seismology, option B entomology, option C sismology, option D phycology. तो उत्तर होगा ऑप्शन ए सेस्मोलॉजी। भूकंप तथा इससे संबंधित परिघटनाओं का वैज्ञानिक अध्ययन सेस्मोलॉजी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, लैटिन अमेरिका का औद्योगिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित देश कौन सा है? Option A Brazil, option B Venezuela, option C Argentina, option C Argentina, option D Chile. तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी अर्जेंटीना। भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? ऑप्शन ए केरल राज्य में, ऑप्शन बी कर्नाटक में, ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन डी महाराष्ट्र में। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए केरल राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है। पाक स्ट्रेट किन देशों को जोड़ता है? ऑप्शन ए भारत पाकिस्तान को, ऑप्शन बी भारत बांग्लादेश को, ऑप्शन सी भारत मालदीव को, ऑप्शन डी भारत श्रीलंका को। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन डी भारत श्रीलंका को पाक स्ट्रेट जोड़ता है। जस्ता के लिए प्रसिद्ध जावरा खाने किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में, ऑप्शन बी गुजरात में, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन डी राजस्थान में। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी राजस्थान में। आपका अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, हरियाणा का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? ऑप्शन ए बत्तीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन बी इक्कीस हजार छब्बीस वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन सी चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन डी उनचास हजार पाँच सौ छाछठ वर्ग किलोमीटर। तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट GK जीएस वीडियो पढ़ने के लिए। और हमारे चैनल पर अनेक g k जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो उपलब्ध है, आप एक बार जाकर जरूर देखिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।